लियांग को अब सब कुछ पता चल गया था कि आखिर ये टाइम ट्रेवल और माइंडसेट होता कैसा है। इसके बाद वो सारे घर में चॉकलेट ढूंढना स्टार्ट करती है। तभी उसके फ्रेंड बादशाह उसे बताती है कि रुको तो, तुम्हें सब करने की ज़रूरत नहीं है और ये सब ओल्ड लियांग को पसंद नहीं आएगा। तभी यहाँ पर यंग लियांग कहती है कि मुझे कोई भी घंटा फ़र्क नहीं पड़ता। इसके बाद थक हार कर लेट जाती है और पाँच घंटे कैसे बीत जाते हैं उसे भी पता नहीं चलता। यहाँ पर ओल्ड लियांग वापस आ गई थी। इसके बाद वो माओ के साथ उसके बॉस से मिलने के लिए जाती है। यहाँ पर माओ से बताता है कि हम सभी टेनिस खेलने वाले हैं। लियांग कहती है कि चिंता मत करो, मैं टेनिस में काफ़ी अच्छी हूँ। इसके बाद वो सभी टेनिस खेलते हैं तो लियांग एक भी शॉट नहीं मार पाती। इसके बाद सभी उसे मैच से बाहर निकाल देते हैं। लेकिन जब लियांग अपने बैग से निकाल कर चॉकलेट ड्रिंक पीती है तो उसके बाद यंग लियांग वापस आ गई थी। अब वो कैसे तो मैं बता दूँ। दरअसल यंग लियांग ने हार नहीं मानी थी। उसने चॉकलेट ढूंढ कर डल में भर कर रख दी थी, वो भी एक शेक बनाकर, ताकि जब लियांग उसे पी ले तो यंग लियांग वापस आ जाए। इसके बाद अब यंग लियांग जब टेनिस खेलने आती है तो वो शॉट पे शॉट मारती है। यहाँ पर वो एक शॉट तो ऐसे मारती है कि माओ की बॉस की छुट्टी हो जाती है और सीधा नीचे गिर जाते हैं। इसके बाद हम यंग लियांग और यान को एक साथ देखते हैं। ये सब ट्रिप पर आए हुए थे। यहाँ पर लियांग हमेशा से आना चाहती थी बट शायद माओ की वजह से वो कभी आ नहीं पाई। यहाँ पर यान के साथ वो अभी एक ही टेंट में थी। यहाँ पर यान उसके काफ़ी करीब आ जाता है। जब लियांग को पता चलता है कि उसके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा है और जल्दी ही ओल्ड लियांग अपनी बॉडी वापस आ जाएगी और अगर एक बार वो आ गई तो पक्का पूरा माहौल ख़राब करेगी। इसके बाद वो टेंट से बाहर भाग जाती है और कहती है कि वो अभी आई, बस दो मिनट रुकना। जब वो बाहर जाती है तो एक वीडियो शूट करती है और ओल्ड लियांग को मैसेज देती है कि प्लीज़ यान को जाकर एक बार किस तो तुम कर ही सकती हो। तभी जब ओल्ड लियांग वापस टेंट में आती है तो यान से कहती है कि मैं इस जगह पे हमेशा आना चाहती थी बट मैं कभी आ नहीं पाई, थैंक यू कि हम यहाँ पर आए। तभी यान कहता है कि तुम्हें हुआ क्या है। इसके बाद वो यान के चिक पर किस करती है और वहाँ से चली जाती है। यान इस बात से काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट होता है बिकॉज उसने तो आज पूरी नाइट साथ एंजॉय करने का मूड बना ही लिया था but he is disappointed. Liang draw करने की कोशिश करती है तो उससे कुछ भी होता नहीं है। इसके बाद वो चॉकलेट खाती है और यंग लियांग उसके लिए ड्रॉ करती है। यहाँ पर लियांग जब अपनी ड्राइंग देखती है तो कहती है कि पहले कितनी अच्छी ड्राइंग किया करती थी बट अब उससे कुछ भी नहीं होता। यहाँ पर यंग लियांग लियांग उसे ड्रॉ करके सिखाती है और कहती है कि जैसा मैं करती हूँ वैसे तुम करते जाओ। कोशिश तो करती है बट ज़्यादा उससे कुछ होता नहीं है। लियांग और यान को एक साथ देखते हैं। अब लियांग यान के साथ है तो मतलब वो मतलब वो सेवेंटी ईयर ओल्ड लियांग ही होगी। इसके बाद यहाँ पर ये सभी मिर्ची कंपटीशन करते हैं, मतलब जो सबसे ज़्यादा मिर्ची खाएगा वो जीता जाएगा। यहाँ पर लियांग जीत जाती है लेकिन जीतने के बाद उसका पेट खराब हो जाता है और उसके बाद उसे काफ़ी टाइम टॉयलेट में बिताना पड़ता है। ये सभी अब बाइक राइड पर जाने वाले थे। यहाँ पर यान लियांग का काफ़ी वेट करता है बट उसके सारे दोस्त कहते हैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड नहीं आने वाली तो हमें चलना चाहिए। तभी यान भी लियांग से हार मान लेता है। इसके बाद वो अकेला ही वहाँ से चला जाता है। जब लियांग बाहर आती है तो उसे कोई भी नहीं मिलता। एक बार फिर से यांग को डिसअपॉइंट किया था तो उसे इस बार बहुत ही ज़्यादा बुरा लग जाता है। माओ के बॉस लियांग के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं क्योंकि लियांग की ड्राइंग काफ़ी अच्छी है तो वो चाहते हैं कि लियांग उनके लिए ड्रॉ करे और उनकी कंपनी के प्रोडक्ट उसकी ड्राइंग के बेसिस पर ही सेल हो। इसके बाद लियांग इसके लिए काफ़ी ज़्यादा खुश थी, बट उसे ड्रॉ करना आता कहाँ है। यहाँ पर अपनी फ्रेंड के साथ ड्रिंक कर रही होती है, तभी उसे बाहर से माओ की आवाज़ आती है और यहाँ पर अपनी असिस्टेंट से बातें कर रहा था और इसके बाद लियांग को एकदम पक्का श्योर हो जाता है कि माओ उसकी ज़िंदगी में कभी भी वापस नहीं आने वाला। वो उसे धोखा दे रहा है और उसने उसे छोड़ दिया बिल्कुल पूरी तरीके से। इसके बाद हम लियांग को देखते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा दुखी थी और हार्ट ब्रोकन भी थी बिकॉज़ माओ से ज़्यादा प्यार उसने कभी किसी से किया भी नहीं है। यहाँ पर अपनी ओल्ड वीडियो देख रही थी जब दस साल पहले माओ ने उसे प्रपोज़ किया था, जब पहली बार था उसके बाद तो माओ ने उसे कभी आई लव यू तक नहीं बोला। ये सब सुनकर देखकर उसे बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है और यहाँ पर काफ़ी सारे स्नैक्स खा रही थी फ्रस्ट्रेशन के मारे। इसके बाद वो उसे ऑफिशियली ब्रेकअप कर लेती है। लियांग को देखते हैं जो कि ड्रॉ करने की पूरी कोशिश कर रही थी बट उससे कुछ नहीं हो रहा था। इसके बाद यंग लियांग आकर दीवार पर बहुत ही सुंदर पेंटिंग बना देती है और वो उसका और उसके पास्ट वाले लियांग का पोर्ट्रेट थी। इसके बाद उसे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है और फिर से ड्रॉ करना स्टार्ट करती है। यहाँ पर यंग लियांग उसे टाइम टाइम पर आकर उसे कई सारे इंस्ट्रक्शन देती है कि उसे कैसे बनाना चाहिए, कैसे ड्रॉ करनी चाहिए और कलर कैसे यूज़ करने चाहिए। लियांग उससे काफ़ी कुछ सीख रही थी बट उससे अभी तक परफेक्शन नहीं आई थी। तभी न्यूज़ में हम उसी मैनेजर को देखते हैं जिसने शुरुआत में लियांग को अपनी चॉकलेट बेची थी। यहाँ पर यह पता चलता है कि नेचुरल कैलामिटीज़ की वजह से उसकी जो फैक्ट्री है वो एकदम जलकर खाक हो गई। मतलब अब वो चॉकलेट नहीं बन सकती जिससे उसका टाइम टेबल होता है, मतलब जो चॉकलेट उसके पास है वो एकदम सीमित है, अब वो उन्हें और नहीं मंगा सकती और उसके पास सिर्फ कुछ ही चांस बचे हैं वापस अपने पास में जाने के। लियांग और यंग लियांग मिलकर काफ़ी मेहनत कर कर काफ़ी सारी पेंटिंग बनाती हैं। यहाँ पर इनकी पेंटिंग को एक बिल्डिंग में सजा कर रखा जाता है। मीडिया उसकी फ़ोटो लेने के लिए आती है। यहाँ पर लियांग को भी वहाँ पर इनवाइट किया जाता है और वो आज इस शो की मेन गेस्ट थी। सभी उसकी फ़ोटो खींच रहे थे और लियांग आज काफ़ी ज़्यादा खुश थी। यहाँ पर जो लियांग थी वो दरअसल यंग लियांग थी और क्योंकि लियांग को लग रहा था कि ये सब मेहनत सिर्फ पास्ट वाली लियांग की है तो उसे सब जीने का मौका मिलना चाहिए। यहाँ पर लियांग इन सब की वीडियो बनाती है ताकि ओल्ड लियांग को वो बाद में दिखा सके। वहाँ के जो बॉस हैं वो लियांग को ऑन द स्टेज ड्रॉ करने के लिए बोलते हैं, पर लियांग इसके लिए काफ़ी ज़्यादा इनसिक्योर थी क्योंकि उसे लग रहा था कि शायद उसमें अभी तक परफेक्शन नहीं आई है, बट उसने काफ़ी कुछ ड्रॉ किया था तो उससे हो सकता है। इसके बाद वो वॉशरूम में जाती है। यहाँ पर उसके पास एक चॉकलेट थी जिसे वो यूज़ कर सकती थी, बट वो इसके लिए तैयार नहीं थी और कहती है कि अब जो उसे करना है वो उसे खुद ही करना होगा। यंग लियांग ने उसकी बहुत हेल्प कर दी। इसके बाद वो स्टेज पर जाती है और फाइनली ड्रॉ करना स्टार्ट करती है। कुछ ही टाइम में वो काफ़ी अच्छी ड्राइंग बना देती है। सभी उसकी कला को पहचान गए थे और सभी जान भी गए थे कि जो वो ड्रॉ करती है वो सब पर्दे के पीछे नहीं है, वो सबके सामने भी कर सकती है बिकॉज़ उसका जो हुनर है वो उसका ही है। उसके बाद माओ उसे घर छोड़ने के लिए जाता है। लियांग उसकी गाड़ी से बीच में ही उतर जाती है और कहती है कि आगे से उसे अपना रास्ता खुद ही तय करना होगा। मेरे साथ किया और जो भी तुमने मेरे लिए किया दस सालों में, मैं अपने हार्ट से तुम्हें थैंक यू बोल रही हूँ, पर शायद तुम्हारे रास्ते बहुत अलग हैं और मैं तुम पर और भी ज़्यादा बर्डन नहीं बनना चाहती, ना ही खुद पर। मैंने अब सेल्फ लव सीख लिया है तो मैं और भी ज़्यादा खुद को तुम्हारे पीछे ड्रैग नहीं कर सकती, तो I am sorry, मैं जा रही हूँ। इसके बाद वो कहती है कि अब ये टाइम यंग लियांग का है, उसने मेरी इतनी हेल्प की है तो मुझे भी उसे यान के पास जाने देना चाहिए। इसके बाद चॉकलेट खा लेती है। यहाँ पर यंग लियांग जब यान के पास जाती है तो देखती है कि यान किसी और लड़की के साथ है। इसके बाद वो छुप जाती है और यान के पास नहीं जाती। आफ्टर दैट यंग लियांग दीवार पर एक पेंटिंग बनाती जिसमें वो अपने दुख को दर्शा रही थी। इसके बाद ओल्ड लियांग को पता चलता है कि उसके यंग सेल्फ के साथ बुरा हो रहा है। आफ्टर दैट वो क्लब में जाती है। यहाँ पर वो यान के ऊपर एक ड्रिंक फेंकती है और कहती है तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे साथ धोखा करने की, जबकि मैंने तुमसे इतना प्यार किया और आज तुम एक लड़की के साथ ऐसे ही घूम रहे हो। यहाँ पर यान कहता है कि तुम मेरी विशेष फुलफिल नहीं कर पाई और तुम हमेशा मुझे ऐसे ही छोड़ के चली जाती हो, इससे अच्छा है कि हम दोनों कभी मिले ही ना। भाई शाह यंग लियांग को समझाने की कोशिश करती है कि जो भी हुआ वो सब तुम्हें समझ जाना चाहिए, यान तुम्हें डिजर्व करता ही नहीं है, अगर तुमसे प्यार करता होता तो वो तुम्हें छोड़कर कभी जाता ही नहीं। दरअसल वो भी माँ की तरह ही है, जब तक उसे तुमसे प्यार था वो तुम्हारे साथ था, जब नहीं तो उसने तुम्हें छोड़ दिया। तो तुम्हें किसी और के पीछे भागना बंद कर देना चाहिए। ऐसा ही तुम्हारे ओल्ड सेल्फ ने किया था और दस सालों के बाद भी वो पछताई है, तो तुम भी पछताओगी। मुझे लगता है तुम्हें सब नहीं करना चाहिए। बट यंग लियांग अभी सेवनटीन ईयर ओल्ड थी तो उसे कहाँ ये बातें समझ में आ रही थी। ऐसा ही कुछ पहले लियांग के साथ हो चुका था। इसके बाद वो यान के पास जाती है मना करने के बाद भी। यहाँ पर वो यान से ज़बरदस्ती करती है और कहती है कि वो सब कुछ करने के लिए तैयार है और वो उसकी है और वो चाहती है कि वो यान के साथ पूरी ज़िंदगी बिताए। तभी यान कहता है कि तुम्हारा दिमाग ख़राब है, अब हम साथ नहीं आ सकते। यहीं पर यान की जो करंट गर्लफ्रेंड है उसे थप्पड़ मारती है और कहती है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बॉयफ्रेंड के साथ ज़बरदस्ती करने की। इसके बाद लियांग वापस आ जाती है और वो तोड़ फोड़ करना स्टार्ट करती है और चॉकलेट ढूंढ लेती है। यहाँ पर उसकी फ्रेंड उसे मना करती है कि चॉकलेट मत खाओ, ये सब तुम्हारे लिए अच्छा नहीं है। तभी यहाँ पर यंग लियांग कहती है कि उसे करना ही होगा। इसके बाद वो सारी चॉकलेट एक साथ खा लेती है और कहती है कि शायद इसके बाद वो कभी भी अपने ओल्ड शेफ में नहीं जा पाएगी, उसे ऐसा ही रहना है। पता चलता है कि यान सिटी छोड़कर जा रहा है। इसके बाद वो स्टेशन की तरफ भागती है। यहाँ पर वो यान को आवाज़ लगाती है कि प्लीज़ रुक जाओ, मैं तुम्हें छोड़ना नहीं चाहती, मैं तुम्हें भूलना भी नहीं चाहती, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगी। यहाँ पर वो उसके पीछे भाग रही थी पर यान उसे देखता भी नहीं है। उसने लियांग को नोटिस किया था। इसके बाद लियांग उसे आवाज़ देती है। यान जब पीछे मुड़ के देखता है तो उसे कोई भी नहीं दिखता बिकॉज लियांग पहले ही बेहोश हो चुकी थी। इसके बाद हम लियांग को देखते हैं जो कि कोमा में जा चुकी थी। काफ़ी सारी चॉकलेट खाने की वजह से हुआ था। काफ़ी चॉकलेट खाने की वजह से उसकी बॉडी डिसाइड नहीं कर पा रही थी कि आखिर वो किस फॉर्म में है, उसके यंगर सेल्फ में या फिर उसके प्रेजेंट सेल्फ में। इसकी वजह से उसकी बॉडी कोमा में चली जाती है। लियांग की ओल्ड सेल्फ उसकी यंग सेल्फ से मिलती है। यहाँ पर वो काफ़ी ज़्यादा अपसेट थी। लियांग कहती है कि चलो मेरे साथ, तुम्हें रोने की ज़रूरत नहीं है, हम सब कुछ ठीक कर देंगे। तभी यंग लियांग कहती है कि उसे कोई भी प्यार नहीं करता।
ना ही अभी, ना ही तब करेगा जब मैं तुम बन जाऊंगी, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। प्रेजेंट सेल्फ कहता है कि हमें खुद से प्यार करना सीखना चाहिए, अगर हम बाकियों से एक्सपेक्ट करेंगे तो हमें सिर्फ धोखा ही मिलेगा। तुम्हें सेवेंटी ईयर ओल्ड एज में ही मिल गया और मुझे दस सालों के बाद, सब कुछ बराबर ही है। हमने कभी खुद से प्यार करना कभी सीखा ही नहीं है, तो इससे अच्छा है कि हम किसी से एक्सपेक्ट करना बंद ही कर दें ताकि हम खुद की वैल्यू समझ पाएँ और खुद से प्यार भी कर पाएँ। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे साथ चलो, हम दोनों एक ही हैं तो हम दोनों एक ही बन के रहेंगे हमेशा। तुमने मुझे एक चीज़ सिखाई है कि खुद से प्यार करना चाहिए और वो चीज़ मैं हमेशा याद रखूँगी। लियांग उसके साथ जाने के लिए तैयार हो जाती है और आफ्टर that लियांग को प्रेजेंट टाइम में होश आ गया था और अब वो अपने प्रेजेंट टाइम में ही थी, मतलब उसका दिमाग अब सेवेंटी ईयर ओल्ड नहीं था। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पे ख़त्म हो जाती है। दरअसल ये मूवी सिर्फ हमें एक ही चीज़ सिखाती है और वो है सेल्फ लव। तब तक के लिए thank you so much for watching.